नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल GK SPY TECHNOLOGY में और मैं आपका दोस्त कनेश पॉर्ट दोस्तो आज मैं आपके लिए लेका है हूँ वाइफाई कैमरा यह वाइफाई कैमरा है और साथ में इसे मैगनेट कैमरा भी कहते हैं तो आईए दोस्तो इसकी unboxing करके आपको मैं दिखाता हूँ कि इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है और साथ ही mobile से connect करके दिखाता हूँ कि ये किस तरह mobile से connect होगा और online किया जा सकता है इसे आप online करके worldwide कहीं भी देख सकते हैं ये घर और office के security के लिए बहुत ही अच्छा device है आप इसे magnet में कहीं भी चिपका सकते हैं ये लोहे पे आराम से चिपके दोस्तों ये कुछ इस तरह का box होता है वाइफाई camera HD video camera ये वाइफाई camera है इसे आप local वाइफाई पे भी connector के अपने mobile पे देख सकते हैं और साथ ही अपने घर के वाइफाई से connect करके वर्डवाइस कहीं भी देख सकते हैं ये security के लिए बहुत ही अच्छा camera है तो आईए दोस्तों इसे unbox करते हैं और दिखाते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है तो ये box हम खूल डेते हैं ये box में है camera, data cable और एक magnet strip इस पर एक camera आराम से चिपक जाता है और ये पन्नी हम कर देते है remove ये है इसका on off button और ये है mode button और यहां लग जाएगा आपका micro sd card और ये charging के लिए micro usb port इसमें battery है ये कम से कम एक से तेड़ घंटे battery चलती है तो आईए दोस्तों इसे on कर देते हैं और साथ इसकी video clarity और wifi से कैसे mobile में connect होगा हम बताते हैं आपको ये बटन दबाए इसके अंदर ये रेट कलर की लाइड यानि camera हमारा on हो गया है तो दोस्तों आईए चलते हैं अपने mobile के screen पे और इसकी connectivity आपको हम बताते हैं ये किस तरह से mobile के local wifi से connect होगा और किस तरह इसे आप घर के wifi से connect कर सकते हैं अब हम अपने mobile का play store खोलेंगे और यहां सर्च करेंगे ht wifi cam pro यह मैंने उपर type कर रखा है इसे search करेंगे इस तरह का logo आएगा और इसे कर लेंगे install मैंने install कर रखा है आप लोग इस टोर कर लीजे और यहां से आ जाएंगे और application खोलेंगे और यहां पर हम यह search का बटन दवाएंगे और यह camera हमारा आ गया इसे add कर लेंगे और shore का बटन दवाएंगे और camera पर क्लिक करेंगे और इसे हम mood select कर देते हैं 1080P पर जैसा कि आप देख पार है उन्हें दोस्तों इसमें clarity काफी अच्छी आ रही है इसमें battery backup होता है यह कम से कम एक से देड़ घंटे आपका continue पेगर charger के भी चल सकता है तो आईए दोस्तों इसके और feature जान लेते हैं हम अब यहां से आएंगे हम और यहां से खोलेंगे setting यहां से अगर आपको अपने घर के wifi से connect करना है तो यहां पर wifi पर क्लिक कीजिए आपके घर के जितने भी network होंगे यहां पर आपको दिखाई देंगे आपको क्लिक करना है और password डाल देना है यह घर के wifi से आपके connect हो जाएगा और आप all इंडिया कहीं भी देख सकते हैं यहां पर user का है आप चाहे तो यह यहां password change कर सकते हैं कि आपके अलावा यहां कोई भी आपके camera को ना देख सके alarm setting है और restart है reset है बागी तो आप जानते ही है दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को share करें साथ ही वीडियो को like और हमारी channel को subscribe करें जिससे कि हमारी आने वाली अगली वीडियो आ आपको मिल सके दोस्तों अगर आपके पास भी camera पड़ा हो जिसमें चलाने में आपको दिक्कत आ रही हो तो discussion में मैंने अपना mobile number डाल लगा है आप WhatsApp पे contact कीजिए और आपकी पूरी सहाथा की जाएगी और साथ ही अगर आपको यह camera मंगाना है तो हम आपको career करवा देंगे original पीस बिलकुल कोई भी छेड़ चार नहीं नमस्कार